हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप भी यूपी Polytechnic Even Semester के स्टूडेंट्स हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कंप्लीट वीडियो ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि डियर स्टूडेंट्स ये यूपी बीटीई की तरफ से आप लोगों के लिए 16 डायरेक्शंस हैं जिनको आपको अपने एग्जाम में फॉलो करना है। कई सारे बच्चों का लगातार कमेंट आ रहा था कि सर हमारा एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, सर एमसीक्यू बेस्ड होगा या अब लिखित होगी, क्योंकि ये असमंजस वाली कंडीशन इसलिए बन रही थी क्योंकि डियर स्टूडेंट्स आपको पता है कि यूपी में 16 अगस्त से स्कूल खुलने वाले हैं। तो डियर स्टूडेंट्स उन सभी चीज़ों के लिए काफ़ी डिटेल में बीटीई की तरफ से ये नोटिस जारी हुआ है। डियर स्टूडेंट्स आप देख पा रहे हो कि नो-, यह नोटिस 9/8/2021 अर्थात 9 अगस्त की है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस है। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि इसमें क्या है। डियर स्टूडेंट्स आप देख पा रहे होंगे प्रेषक का नाम लिखा हुआ है, सभी प्रधानाचार्य को ये प्रेषित किया गया है। विषय क्या है डियर स्टूडेंट्स आप देख पा रहे होंगे, प्राविधिक शिक्षा परिषद की आगामी सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा 2021 को ऑनलाइन माध्यम से कराए जाने हेतु आवश्यक निर्देश। तो जो आप लोग ये सोच रहे थे कि अब कॉलेज खुल रहा है तो हमारा एग्जाम ऑफलाइन हो सकता है, ये डाउट आपका यहीं तुरंत ही समाप्त हो जाता है क्योंकि आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा, ये कंफर्म है। ठीक है, अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ऊपर लिखा हुआ है कृपया उपरोक्त विषयक परिषद के पत्रांक इतना इतना दिनांक 22/6/2021 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा आप अवगत ही हैं कि कोविड नाइन्टीन महामारी के दृष्टिगत परिषद द्वारा आयोजित आगामी सम सेमेस्टर परीक्षा वार्षिक परीक्षा में अध्ययनरत छात्र छात्राओं की परीक्षा दिनांक 16/8/2021 से ऑनलाइन आयोजित होना प्रस्तावित है, जिसका विस्तृत परीक्षा कार्यक्रम जारी किया जा चुका है। उक्त के क्रम में परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से संपन्न कराए जाने हेतु प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा बिंदुवार नियम निर्धारित किए गए हैं, जो कि निम्नलिखित हैं। देखिए डियर स्टूडेंट्स कौन कौन से नियम हैं, सारे नियम को समझ लीजिए ध्यान से, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला नियम क्या है, यदि किसी छात्र छात्रा के पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो वह परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व इंटरनेट सुविधा की व्यवस्था सुनिश्चित कर ले। जब आप परीक्षा दे रहे हैं तो किसी अन्य व्यक्ति को आपके परीक्षा कक्ष में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होगी, क्योंकि आपकी परीक्षा प्रोक्टर्ड अर्थात ऑनलाइन पर्यवेक्षक की देखरेख में होगी। ठीक है, अगला है दूसरा निर्देश क्या है डियर स्टूडेंट्स, आप देख पा रहे होंगे लिखा है कमरे परीक्षा स्थल में प्रकाश इतना उज्जवल होना चाहिए कि स्क्रीन पर आपका चेहरा स्पष्ट दिखाई दे तथा इसे दिन के उजाले के समान माना जा सके। ओवरहेड लाइटिंग को प्राथमिकता दी जाती है। यदि ओवरहेड लाइटिंग उपलब्ध नहीं है तो प्रकाश का स्रोत आपके पीछे नहीं होना चाहिए। समस्त अध्ययनरत छात्र छात्राएं अपने घर अथवा साइबर कैफे अथवा अपने संस्थान में उपस्थित होकर कैमरे वाला मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर इत्यादि के माध्यम से परीक्षा दे सकते हैं, जिसमें कैमरा या माइक्रोफोन हो होना अनिवार्य है, अन्यथा छात्र ऑनलाइन परीक्षा में प्रतिभाग नहीं कर सकेगा। अगला देखिए निर्देश क्या है बच्चों, आपको साफ कुर्सी मेज पर बैठना चाहिए। आपकी डेस्क पर पुस्तक, कॉपी इत्यादि नहीं होना चाहिए। रफ कार्य हेतु सादा paper, pen, pencil, scale, eraser रख सकते हैं। ये भी कई सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर अगर हमारा मैथ्स का पेपर है और उसमें हमें क्या करना होगा, रफ वर्क करना होगा, तो हम लोग कहाँ करेंगे। तो ये बात यहाँ पर क्लियर हो जा रही है कि रफ कार्य के लिए आप सादा पेज लेके बैठ सकते हैं, पेन, पेंसिल, इरेजर, इसके लिए सारी चीज़ें आप लेकर के वहाँ पर बैठ सकते हैं। आपकी डेस्क की स्थिति को प्राक्टर अवलोकन हेतु कह सकते हैं। आप द्वारा प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियमानुसार ही नॉन प्रोग्रामेबल कैलकुलेटर प्रयोग किया जा सकता है, जिसको प्रॉक्टर देख सकता है। आपके आसपास की मेज या दीवारों पर कोई लेखन नहीं होना चाहिए। कमरा परीक्षा स्थल यथासंभव शांत होना चाहिए। संगीत या टेलीविज़न जैसी ध्वनियों की अनुमति नहीं है। आपको फॉर्मल परिधान पहनकर बैठना है एवं अनुशासित व्यवहार करना है। समस्त परीक्षा बहुवैकल्पिक प्रश्न मीन्स एमसीक्यू के आधार पर ऑनलाइन मोड में संपन्न कराई जाएंगी। अंतिम वर्ष के छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के सभी प्रश्न पत्रों में 50 बहुविकल्पीय प्रश्न तथा समय 90 मिनट अर्थात डेढ़ घंटे का होगा। इसके अतिरिक्त अंतिम वर्ष को छोड़कर शेष छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के सभी प्रश्न पत्रों में 25 बहुविकल्पीय प्रश्न तथा 60 मिनट अर्थात एक घंटे का होगा। ठीक है, मीन्स सेकेंड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके एक पेपर में केवल 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपका एग्जाम एक घंटे का होगा। प्रश्न पत्रों में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। देखो एक ये भी अफवाह होती है कि भाई एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें निगेटिव मार्किंग होगी, तो यहाँ पर यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि आपके एग्जाम में यहाँ पर किसी प्रकार की कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अगली देखिएगा, प्रत्येक प्रश्न का सिर्फ एक ही सही उत्तर होगा। ऑनलाइन परीक्षा हेतु आपके उचित स्पीड वाला इंटरनेट का प्रयोग करना होगा तथा समस्त परीक्षार्थियों को इंटरनेट की एक वैकल्पिक व्यवस्था अपने स्तर से करनी होगी। किसी असुविधा से बचने के लिए आवश्यक है कि वे उचित इंटरनेट व्यवस्था तैयार रखें।
यदि किसी छात्र का इंटरनेट किसी कारणवश 15 मिनट या उससे ज़्यादा देर तक बाधित रहता है तो इंटरनेट सही होने पर उसे पुनः परीक्षा में शामिल होने तो दिया जाएगा, परंतु ध्यान रहे कि ऐसी स्थिति में उसके द्वारा अभी तक अनुत्तरित प्रश्नों और उनके विकल्पों का क्रम परिवर्तित हो सकता है। इन अनुत्तरित प्रश्नों में वे प्रश्न भी हो सकते हैं जिनको छात्र ने देखकर विवेचना हेतु छोड़ रखा है। परीक्षा की शुचिता बनाए रखने हेतु यह निर्णय लिया गया है। सभी छात्रों से अनुरोध है कि वे इंटरनेट की समुचित व्यवस्था सुनिश्चित रखें और किसी वैकल्पिक व्यवस्था को भी तैयार रखें। ठीक है, अतः सभी छात्रों को उन्हें ससमय रिजल्ट पाकर आगे बढ़ने हेतु इन परीक्षाओं में इंटरनेट एवं पावर बैकअप को सुदृढ़ रखने की सलाह दी जाती है। छात्र छात्रा को नियत समय पर अपना पेपर सबमिट करना होगा। ऑनलाइन परीक्षा प्रारंभ, अगला ही निर्देश है बच्चों, आप देख पा रहे होंगे, ऑनलाइन परीक्षा प्रारंभ होने के 30 मिनट पूर्व लॉग इन करना होगा। अगला है अंतिम वर्ष के छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के दौरान एक घंटा 45 मिनट के पश्चात प्रश्न पत्र स्वतः सबमिट, ऑटो सबमिट का प्रावधान रहेगा। इसके अतिरिक्त अंतिम वर्ष को छोड़कर शेष छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के दौरान एक घंटा पंद्रह मिनट के पश्चात प्रश्न पत्र स्वतः सबमिट, ऑटो सबमिट का प्रावधान रहेगा। इस पंद्रह मिनट में आपको किसी प्रश्न का उत्तर देने नहीं दिया जाएगा। मीन्स वो जैसे ही टाइम कंप्लीट होगा ऑटोमेटिक आपका वो सबमिट हो जाएगा। अगला निर्देश देखिएगा बच्चों, लिखा हुआ ऑनलाइन परीक्षा हेतु सभी छात्र छात्राओं को रजिस्ट्रेशन कराना होगा, जिसके लिए उसको यूराइज पोर्टल पर उपलब्ध ईमेल, मोबाइल पर एक यूआरएल, यूज़र आईडी एवं पासवर्ड दिया जाएगा, जिस पर उस छात्र छात्रा को निम्न विवरण देना होगा। सॉफ्टवेयर द्वारा प्रत्येक छात्र छात्रा का चार से पाँच बार फोटो क्लिक करेगा, जिसका परिषद के अभिलेखों द्वारा मिलान कराया जाएगा। उसके फोटोग्राफ को संस्था से भी वेरीफाई कराया जा सकता है। छात्र छात्रा को अपनी आईडी भी सबमिट करनी होगी, साथ ही उसका मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी भी उसे सत्यापित करना होगा। छात्र छात्रा को एडमिट कार्ड दिखाई देगा, जिसमें यदि कोई त्रुटि होती है तो उसे वह वहीं पर दिए गए स्थान पर अवगत करा सकेगा। इसी प्रक्रिया के दौरान छात्र छात्रा मास्क टेस्ट, मास्क, मॉक टेस्ट भी दे सकेगा। समस्त छात्र छात्राओं को अपना मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी क्रियाशील अवस्था में अपडेट रखना होगा, ताकि ऑनलाइन परीक्षा से संबंधित सूचना ससमय छात्र छात्राओं को प्राप्त हो सके। चौदहवां निर्देश है बच्चों, समस्त छात्र छात्राओं का पंजीकरण जिन्होंने परीक्षा आवेदन पत्र भरा है निम्न समय सारणी के अनुसार संपन्न कराया जाएगा। ये डेट तो आपको एग्जाम की पता ही है, यहाँ पे दी गई है।
आगे है बच्चों पंद्रहवां निर्देश कि ऑनलाइन परीक्षा में सभी परीक्षार्थियों द्वारा प्रतिभाग करना अनिवार्य है। परीक्षा में प्रतिभाग न करने की स्थिति में परीक्षा परिणाम में विलंब, अंतिम वर्ष के छात्रों को डिप्लोमा प्राप्त करने में विलंब तथा गैर अंतिम वर्ष के छात्रों की आगामी सेमेस्टर का पठन पाठन इत्यादि बाधित होगा। किसी भी प्रकार की तकनीकी समस्या हेतु हेल्प डेस्क की स्थापना की जाएगी, जिस पर संपर्क कर सहायता प्राप्त की जा सकती है। हेल्प डेस्क का संपर्क सूत्र परीक्षा हेतु प्रयुक्त सॉफ्टवेयर पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। कृपया ध्यान दें कि आप पर संपूर्ण परीक्षा के दौरान प्रॉक्टर्स द्वारा निगरानी रखी जा रही होगी। एवं आपकी कोई भी गतिविधि जो परीक्षा की शुचिता को बाधित करती है को उस प्रॉक्टर द्वारा परिषद को सूचित कर दिया जाएगा, जिससे आप पर प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के यूएफएम के नियमों के तहत कार्यवाही की जा सकती है। अगर आपको कोई परेशानी है तो आप प्रॉक्टर से लिखित चैट द्वारा संपर्क कर सकते हैं। अतः आपसे अनुरोध है कि तदनुसार अवगत होते हुए अपने संस्थान में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को अनिवार्य रूप से सूचित कराने का कष्ट करें। साथ ही यह सुनिश्चित हो लें कि आपकी संस्था में अध्ययनरत समस्त छात्र छात्राओं ने उपरोक्त प्रक्रिया ससमय पूर्ण कर ली है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड नोटिस, मैंने पूरा पढ़ करके आप लोगों को सुनाया है। साथ ही साथ अभी इसको मैं टेलीग्राम चैनल पे सेंड भी कर दूंगा पूरा पीडीएफ, आप लोग फिर से एक बार बढ़िया से इसको देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। इसको पढ़ने से आपके माइंड में आने वाले प्रत्येक क्वेश्चन का डाउट, प्रत्येक जो डाउट है उसका सलूशन आपको मिल जाएगा। बार-बार आप क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, बार-बार आप परेशान नहीं होंगे, आप अपनी पढ़ाई पर समय दे पाएंगे, जिससे आपके लिए बेहतर होगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए ऐसे ही शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।